हेलो दोस्तों, welcome to the info store house. और आज की जो इन्फो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो है हम अपने मंदिर में रखे दिए, कलश और इन सब बर्तनों को कैसे चमका सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत ही ईजी सी टेक्निक है। पानी को बॉईल करेंगे एक बड़े से बर्तन में और उसमें हम मिलाएंगे एक चम्मच डिटर्जेंट। उसके बाद जो होम फॉइल होती है जिसमें रोटी पैक करते हैं, दो से तीन होम फॉइल हम उसमें डाल देंगे और पानी को बॉईल होने देंगे लगातार। और इसी में हम मिलाएंगे एक चम्मच मीठा सोडा और इसी के साथ गया थोड़ा सा नींबू। बस ये तीन चार चीज़ें हमें आ, सारे बर्तनों को जो हमारे आ, Mandir Ke Bartan होते हैं उनको सबको बॉईल करने के लिए और क्लीन करने के लिए चाहिए। और इसमें हम जब बहुत तेज़ से पानी बॉईल होने लगेगा, कम से कम उसको सात आठ मिनट तक बॉईल होने दें तेज़। और जब बहुत तेज़ बॉईल हो जाएगा उसमें अपने मंदिर के जो बर्तन हैं, कलश होते हैं, दिया होता है, मंदिर की जो छोटी घंटी होती है और और भी जितने भी हम भोग के बर्तन होते हैं जो हम भगवान जी को भोग लगाते हैं उनके बर्तन, वो सारा कुछ इसमें हम एक एक करके डाल देंगे और इसको हम कंटिन्यूस बॉईल होने देंगे। गैस को बंद नहीं करेंगे, इन सारे बर्तनों को लगातार बॉईल होने देंगे। आ, लेकिन आँच को आप धीमी कर लें, थोड़ा सा धीमी कर लें, बिल्कुल धीमी नहीं करनी है। और इसको कम दस मिनट तक हम इसको बर्तनों को ऐसे ही छोड़ देंगे। दस मिनट बाद हम गैस फ्लेम बंद कर देंगे और बर्तन को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और एक एक करके उनको निकालेंगे। और हमें ये फाइनल ये कोटिंग करनी है, ये है केचप की, जो टमाटो केचप होता है उस केचप की सारे बर्तनों पे एक लेयर लगानी है। बाहर भी कोटिंग करनी है, अंदर भी कोटिंग करनी है और अच्छे से उसकी एक लेयर लगा दें सारे बर्तनों पे, ऊपर नीचे हर जगह। और जैसे ही आप ये लेयर लगानी स्टार्ट करेंगे ना, you will notice, आप देखिएगा कि बर्तनों पे जो कालापन था ना वो अपने आप धीरे धीरे छूटने लग जाएगा बिना किसी मेहनत के। ये टेक्निक बहुत इजी है, बहुत सिंपल सी है। नहीं तो यूजुअली जो पीताम्बरी होती है उससे साफ़ करते हैं, उससे भी बिल्कुल चमक जाते हैं। बट अगर पीताम्बरी जैसे मेरे पास अवेलेबल नहीं थी तो मैं ये टेक्निक फ़ॉलो कर लेती हूँ और इससे सारे बर्तन एकदम नए जैसे चमक जाते हैं। और है भी बहुत आसान, इसमें कुछ भी नहीं है। आधे घंटे के अंदर आपके सारे जो Mandir Ke Bartan होते हैं वो बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे। ये देखिए, जैसे ही आप लगाना स्टार्ट करेंगे, ये वाला जो कलश था ये सबसे ज़्यादा काला था और इसने अपने आप ही केचप लगते ही जितना भी कालापन था इसका छूटना स्टार्ट हो गया था। बस हमें अच्छे से केचप की एक लास्ट कोटिंग करनी है और इनको ऐसे ही सारे बर्तनों को छोड़ देना है कम से कम पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट बाद सिर्फ फाइनल आपको एक ही काम करना है, बिल्कुल जो भी आपके पास जूना हो, चाहे लोहे का हो चाहे कैसा भी हो, हल्के हाथ से, बहुत ही हल्के हाथ से इसको रब करेंगे और देखेंगे वो उस जगह से बिल्कुल साफ़ होना स्टार्ट हो जाएगा, जैसे आप नया दुकान से ख़रीद के लाए हैं, इतना साफ़। ये देखिए कितना क्लीन हो चुका है। बहुत ही सिंपल सी ये टेक्निक है, इसको ज़रूर ट्राई करें। आपके बर्तन चाहे एक साल पुराने हो मंदिर के या छः महीने या फिर एक महीना, बिल्कुल चमक जाएंगे, एकदम नए जैसे बर्तन हो जाएंगे। ये देखिए एकदम चमक गए सारे के सारे बर्तन। तो है ना कितना आसान, कोई भी कर सकता है। इवन कोई भी त्यौहार आने वाला हो, छोटे से छोटा या बड़े से बड़ा, अपने मंदिर के सारी चीज़ों को ऐसे ही हम चमका सकते हैं, चाहे पीतल के हों तांबे के हों, बहुत ही अच्छे से हो जाएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो like, share and subscribe. Till then good bye.